हेलो गाइस, आज के पार्ट में हम देखेंगे कि हम एक एनिमेटेड our services section कैसे क्रिएट करते हैं Tailwind CSS का यूज करके। सारे प्रोसेस में हम Tailwind CSS की क्लासेस यूज करेंगे, कोई भी अपनी क्लासेस नहीं बनानी और बिना अपनी क्लास बनाए हमें our services section बनाना है, वो भी थोड़ा एनिमेटेड होते हुए। देखिए स्क्रीन पे एक आपके सामने डिजाइन है, जिस डिजाइन में देखिए थोड़ा सा मैंने बनाया भी है, एक हेडिंग दी है और टोटल यहाँ पे आठ आपके सामने कार्ड्स बनाए हुए हैं। मगर कार्ड्स में जो डिजाइन है उसमें थोड़ा एनिमेटेड है, थोड़ा होवर का इफेक्ट लगाया है। ये सारे प्रोसेस को हम कैसे बनाएंगे, इसके लिए क्या-क्या कोड करना है, ये सारे लॉजिक्स को हम अभी क्या करेंगे, क्लियर करेंगे, जिससे आप our services वाला सेक्शन अपने लॉजिक के अकॉर्डिंग क्या कर पाए, बना पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना, पूरा का पूरा प्रैक्टिकली करते हैं, जिससे आपके सामने चीजें क्या होंगी, क्लियर होंगी। तो मैं कोड पे आ चुका हूं। ये मेरा कोड था जो मैंने आप लोगों को लास्ट करके दिखाया था। एक पेज है देखिए card new dot H T M L, ये मेरा पेज था। राइट क्लिक करके ओपन इन ब्राउजर कर देता हूँ। ये इतने दो सेक्शन बनाए थे, एक अबाउट और एक कार्ड का सेक्शन जिसमें फीचर प्रोडक्ट था। अब मुझे our services section बनाना है, मैं ऊपर ही बना दूंगा जिससे आपको थोड़ा क्या होगा, क्लीन नजर आएगा। और ये इधर की साइड बना हुआ है। देखिए बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। पहला काम तो हमें ये करना है कि अगर अपने को आइकन चाहिए तो फॉन्ट ऑसम ऐड करना पड़ेगा। तो मैं एक काम करता हूँ, फॉन्ट ऑसम की लाइब्रेरी ले लेता हूँ इधर की साइड से, क्योंकि फॉन्ट ऑसम की सीडीएन आप लाइब्रेरी लगा दीजिएगा। ये मैंने सीडीएन को यहाँ पे क्या कर दिया, पास कर दिया, तो फॉन्ट ऑसम सीडीएन यहाँ पे आ चुका है। ये जो सीडीएन है ये किसका है, फॉन्ट ऑसम का है, क्योंकि आइकन चाहिए। अब हम बनाना स्टार्ट करेंगे। हम ऊपर की साइड ही क्या करते हैं, सेक्शन को बनाते हैं। बनाने के लिए क्लियर कॉन्सेप्ट है कि हम एक डिव लेंगे, क्लियर है, और डिव में सेम क्लास यूज करनी है। देखिए मैक्स डब्ल्यू तेरह सौ बीस पिक्सल, ठीक है, एम डी पी वाई, ये सारी चीजों को आप लेते हुए यहाँ पे क्या करिए, इसको बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको क्या कर दूंगा, बना दूंगा। बनाने के बाद का क्या फ्लो है, बनाने के बाद का क्या प्रोसेस है, वो हम अभी क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। और हमें फ्लेक्स से नहीं बनाना, हमें बनाना है इसको ग्रिड से, क्योंकि फ्लेक्स का यूज नहीं करना, हमें यूज करना है ग्रिड का। पहले मैं एक काम करता हूं, एच टू टैग के अंदर यहाँ पे लिख देता हूं, या एच वन टैग के अंदर यहाँ पे our services लिख देता हूं। देखिए मैं एच वन टैग के अंदर यहाँ पे क्या लिख देता हूं, our services, जो इधर लिखा हुआ ये कॉपी किया और यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, पास कर दिया। और एक बार हम क्या करते हैं, राइट क्लिक करके ओपन इन ब्राउजर करते हैं। देखिए यहाँ पे आगे बना हुआ है, बहुत छोटा फॉन्ट आता है क्योंकि ये सारी हेडिंग्स में से फॉन्ट हटा देता है। तो आप टेक्स्ट फॉन्ट की क्लास यूज कर लीजिए। मैं फोर एक्सएल यूज करके इसको यहाँ पे क्या करता हूँ, बड़ा करता हूँ। और दूसरा काम क्या करना है, इसको टेक्स्ट सेंटर करके इसको सेंटर कर दीजिए, ये सेंटर चला जाएगा। हेडिंग वाला पार्ट बन गया। अब हमें क्या करना है, वो बॉक्सेस को रखने वाला पार्ट बनाना है। जो ये बॉक्स यहाँ पे आ रहे हैं, देखिए अगर आप लोगों को बॉक्सेस को रखने वाला पार्ट बनाना है तो आपको बनाना कितने में, इसको थोड़ा छोटा बनाना है। तो मैं एक काम करते एक डिव लेता हूं, क्लास में मैं यहाँ पे लिखूंगा मैक्स, ठीक है, डब्ल्यू, और यहाँ पे लिख दूंगा ट्वेल्व हंड्रेड पिक्सल। तो ट्वेल्व हंड्रेड पिक्सल का मतलब बारह सौ पिक्सल में बनाना है। मैक्स ऑटो देके इसको सेंटर किया और पी वाई मैंने यहाँ पे यूज कर लिया। मान लीजिए पी वाई फाइव टॉप और बॉटम से फाइव ना यूज करके मैं यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग फिफ्टी पिक्सल का गैप दे रहा हूँ। देखिए पीवाई मतलब वाई डायरेक्शन पे 50 पिक्सल, टॉप और बॉटम से right click open in browser, कुछ इस टाइप से गैप आ जाएगा। अब इसके बीच में बनाना है तो आपको पता है कि एक हम ग्रिड की क्लास यूज कर लेंगे। फिर आपको पता है ग्रिड कॉल्स कितने दिखाने हैं अपने को, एक लाइन में फोर दिखाने हैं, वो भी एलजी की स्क्रीन में कितने दिखाने हैं वो आपको यहाँ पे क्या करना है, पास करना है। एलजी की स्क्रीन में फोर दिखाने हैं और एसएम की स्क्रीन में कितने दिखने चाहिए, दो दिखने चाहिए। तो एसएम में ग्रिड कॉल्स कितना दिखना चाहिए, दो, बस हो गया अपना काम, इतना सा काम करना है। और साथ में एक और क्लास यूज कर लेनी है गैप, और गैप हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। गैप मैंने यहाँ पे क्या किया, गैप सिक्स दे दिया तो थोड़ा गैप बढ़ा हुआ मिलेगा। अब पहले मैं एक बॉक्स बनाता हूं, एक बॉक्स बनाने के बाद लॉजिक्स को आपके सामने क्या करूंगा, लगा के दिखाऊंगा। तो हम एक डिव ले लेते हैं। आ, क्लास क्लियर है कि हमें थोड़ा शैडो चाहिए तो मैं शैडो एलजी यूज कर लूंगा, ये भी ठीक है। और मैं यहाँ पे यूज कर लूंगा एक बार पीवाई, या पीवाई ना यूज करके पी यूज कर लेता हूं। पी चारों तरफ से यहाँ पे हम क्या करेंगे, फाइव यूज कर लेते हैं। चलिए तो चारों तरफ से फाइव आ जाएगा। सबसे पहली हेडिंग क्या है, अगर आप देखेंगे तो सबसे पहली हेडिंग है यहाँ पे, अगर अपना जो कार्ड्स पहले से बनाया वेब डिजाइन, तो वेब डिजाइन को मैं डाल देता हूं एक बार किसके अंदर, मैं डालता हूं इसको एच टू टैग या एच थ्री टैग के अंदर, और थोड़ा सा क्लास मैं अपने अकॉर्डिंग दे देता हूं। तो मैंने यहाँ पे क्लास दी है और टेक्स्ट, मान लीजिए मैंने टेक्स्ट एक्सेल नाम से क्लास दे दी। टेक्स्ट एक्सेल क्या करता है, थोड़ा सा फॉन्ट को क्या करेगा, बड़ा कर देगा। फोर एक्सेल मत दीजिएगा, एक्सेल दिया है, थोड़ा सा फॉन्ट हमारा क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। देखिए ये बड़ा हो गया। और साथ में हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे यूज कर लेंगे टेक्स्ट सेंटर, क्योंकि हमें टेक्स्ट को क्या करना है, सेंटर करना है, तो ये सेंटर में चला जाएगा। चलिए देखिए अब हम क्या करेंगे, एक पी टैग लेंगे और पी टैग में हम क्या करेंगे, ये कंटेंट ऐड कर देंगे। कौन सा कंटेंट ऐड करना है, ये जो भी लिप्सम कंटेंट है, ये पी टैग के अंदर हमें क्या करना है, पास कर देना है। और राइट क्लिक करके या ओपन इन ब्राउजर करिए, आपके सामने यहाँ पे आंसर दिख जाएगा, आंसर आ चुका है। और थोड़ा सा आपको गैप चाहिए, ये पी फोर थोड़ा ज्यादा हो गया, पी फाइव जो था, पी फोर करता हूं, हल्का सा कम हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा गैप चाहिए। गैप का मतलब क्या है, ये जो हेडिंग और पैराग्राफ है इनके बीच में गैप, तो आप पीवाई यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं। मैं पीवाई ऊपर से क्या करता हूँ, टॉप और बॉटम से टू पिक्सल यूज करता हूँ, कुछ ऐसा आ जाएगा। अब अपने को आइकन लगाना है, तो आइकन लगाने के लिए हमें, हमने फॉन्ट ऑसम तो ऐड कर रखा है, तो फॉन्ट ऑसम की क्लासेस यूज कर सकते हैं आइकन लगाने के लिए। जैसे मान लीजिए मैं इसकी क्लास को यहीं से ले लेता हूँ, ये क्लास है देखिए फॉन्ट ऑसम की, आप एफ ए एस करके और एफ ए लैपटॉप कोड ये यूज कर सकते हैं। तो मैं एक काम करता हूं, मैं यहां पे जाता हूं और आई टैग का यूज करूंगा, और आई टैग का यूज करके आई टैग के प्रोसेस में एक क्लास यूज करूंगा F A S. F A S बता रहा है कि फॉन्ट ऑसम, और एफ ए लैपटॉप कोड बताएगा कि आप लैपटॉप का क्या करना चाहते हैं, आइकन चाहते हैं, ओपन इन ब्राउजर करिए। मगर ये ध्यान रखिएगा कि लैपटॉप का जो आइकन आया है वो किसके थ्रू आया है, ये फॉन्ट ऑसम की लाइब्रेरी के थ्रू हम लेके आए हैं। अब थोड़ा सा हम इसको बड़ा करते हैं। बड़ा करने के लिए अपने पास वही है क्लास, कौन सी, टेक्स्ट।
थोड़ा टू एक्सएल कर देता हूँ। टू एक्सएल करने से हल्का सा ये क्या होगा, अपने को बड़ा दिखेगा। कलर अपने को इसको थोड़ा सा ब्लू करना है, तो मैं यहाँ पे कलर क्या करता हूँ, टेक्स्ट लिख के टेक्स्ट, और यहाँ पे मैं ब्लू पास कर देता हूँ, टेक्स्ट ब्लू, और 900 कर देता हूँ, एकदम डार्क ब्लू आपके सामने आ जाएगा, या 500 कर दीजिए तो भी ये अपने को क्या होगा, ब्लू दिखने लग जाएगा। तो ये हमारा पहला सेक्शन बन गया। इसी सेक्शन को कॉपी करके हमें क्या करना है, यहाँ पे बना लेना है। टोटल हमें कितने चाहिए, हमें चाहिए टोटल 12। तो मैं यहाँ पे 12 क्या करता हूँ, बना लेता हूँ, या टोटल 8 चाहिए, 8 ले लेता हूँ, 8 आ गए अपने। देखिए तो ये our services का सेक्शन तो बन गया, मगर सेक्शन पे कोई इफेक्ट नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है। तो इफेक्ट लगाना, ये थोड़ा गैप अपने को ज्यादा नजर आ रहा है, तो मैं इसके गैप को हल्का सा कम करता हूँ। यहाँ पे जो 50 दिया इसको मैं एक बार कर देता हूँ यहाँ पे लगभग लगभग 30 पिक्सल। चलिए मैंने 30 कर दिया, तो थोड़ा सा गैप कम हो जाएगा। अभी हमें होवर लगाना है, ठीक है, होवर का कॉन्सेप्ट लगाना है, और थोड़ा सा अपने को लॉजिक और लगाना है। थोड़ा लॉजिक क्या लगाना है कि वो एनिमेट होना चाहिए। तो एनिमेट के लिए Tailwind CSS हमें बनी बनाई क्लासेस दे देता है। तो कैसे लगाना वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए आपको जाना है, पहले एक बॉक्स पे काम करते हैं। एक बॉक्स पे जाके आप यहाँ पे लिखिए होवर, ठीक है, होवर करना है। होवर पे क्या करना है आप बताइए। मैंने यहाँ पे लिखा बीजी करना है, और बीजी क्या करना है आप इसके अंदर पास कर सकते हैं कि होवर पे हमें बैकग्राउंड कौन सा चाहिए। तो मैंने यहाँ पे लिखा है कि हमें बीजी रेड चाहिए होवर पे, ठीक है, और रेड में कितना चाहिए, 900 चाहिए। जब मैं होवर करूंगा इसके ऊपर बीजी क्या होना चाहिए और रेड आना चाहिए, वो भी 900। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, देखिए रेड आ रहा है, देखिए एक बार आपके सामने। मगर हमें तो क्या करना है, यहाँ पे ब्लू लेना है, तो ब्लू में मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, 500 ले लेता हूँ। चलिए, तो जब मैं होवर करूंगा तो मेरा जो ये कॉलम्स है उसके ऊपर ब्लू कलर आएगा, वो भी 500 वेट के साथ में। देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, ब्लू आ गया, मगर मेरा आइकन तो ये छुप गया। तो आइकन को दिखाने के लिए मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ, आइकन को दिखाने के लिए हम होवर देंगे, ठीक है, और कलर भी चेंज करेंगे। तो होवर पे हमें कलर क्या करना है, तो यहाँ पे टेक्स्ट हम कर देते हैं कि हमारे हमें टेक्स्ट व्हाइट करना है। जितना भी हमारा टेक्स्ट है वो क्या होना चाहिए, व्हाइट होना चाहिए। ये तो चलो बैकग्राउंड के लिए, ये किसके लिए हो गया, कलर के लिए हो गया। देखिए मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, हमारा कलर चेंज, मगर हमारा आइकन पे कुछ नहीं हो रहा। आइकन का भी लॉजिक बताता हूँ। फिर आप यहाँ पे ड्यूरेशन लगा दीजिए। ड्यूरेशन कितना चाहिए, 1000, मतलब एक मिली सेकेंड में ये पूरा का पूरा क्या होना चाहिए, चेंज होना चाहिए। अब लॉजिक क्या है मैं आपको बताऊं। लॉजिक ये है कि आइकन में हमने खुद से एक कलर दे रखा है। देखिए ध्यान से, टेक्स्ट ब्लू यहाँ पे 500, यहाँ पे क्या होता है, या तो मैं चलो इसके अंदर यहाँ पे लगा दूं, जैसे देखो मैंने यहाँ पे लगा दिया एक बार होवर, चलिए होवर, और यहाँ पे मैंने कर दिया कि होवर पे इसका टेक्स्ट क्या हो जाए, व्हाइट हो जाए। चलिए मैंने पास कर दिया और मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा हूँ। देखिए मैं यहाँ जाता हूँ, देखिए व्हाइट नहीं हुआ, मगर मैं इसके ऊपर करूंगा तो व्हाइट होगा। मगर मैं चाहता हूं कि पेरेंट पे होवर करूं तो मेरा चाइल्ड भी व्हाइट हो जाए। तो आपको पेरेंट के अंदर एक क्लास यूज करनी है ग्रुप नाम से, क्योंकि ग्रुप का काम होगा ग्रुपिंग करके होवर देना। ग्रुप आप यहाँ पे यूज करिएगा, ग्रुप मैंने यहाँ पे ग्रुप यूज किया और यहाँ पे आप लगाइए ग्रुप होवर। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा कि ग्रुप पे होवर होगा तो इसका टेक्स्ट क्या हो जाए, व्हाइट हो जाए। तो मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे कर्सर करता हूँ। आप देखिए मैंने पेरेंट पे होवर किया तो अपना चाइल्ड भी क्या हो गया, व्हाइट हो गया। तो ग्रुप लगा के ही काम कर सकते हैं। ग्रुप मतलब पेरेंट को देना है और जिस पे अपने को होवर करना है उसको ग्रुप होवर करके जो भी अपने को देना दे सकते हैं। और मैं यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी यूज कर रहा हूँ, ड्यूरेशन भी ग्रुप ड्यूरेशन करके होगा। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यूज कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने पास किया, ड्यूरेशन पास कर दीजिए, ड्यूरेशन भी काम करेगा। जैसे मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा हूँ तो अब देखिए थोड़ा सा स्लो होता हुआ आपका कलर क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। और यही चाहिए था अपने को। पहले होवर का इफेक्ट हमने लगाया, होवर के इफेक्ट में हमने बोला कि हमारा होवर क्या होगा, पेरेंट पे लगेगा, मगर पेरेंट पे लग के चाइल्ड पे कैसे काम करेगा, तो आपको ग्रुप नाम की क्लास को पेरेंट में यूज करना है और चाइल्ड में ग्रुप होवर करके क्या कलर देना है, टेक्स्ट व्हाइट। बाकी पेरेंट ने दोनों को व्हाइट कर दिया था, हेडिंग और पैराग्राफ को व्हाइट कर दिया, मगर वो इनको व्हाइट नहीं कर पाया आइकन को, क्योंकि आइकन के अंदर आपने कलर ऑलरेडी दे रखा था। अब देखिए अब हमें क्या करना है, एक एनिमेशन बनाना है। अब यही लॉजिक आप क्या करेंगे, मैं इसको कॉपी कर लेता हूं। चलिए यही लॉजिक आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, मैं कंट्रोल डी करके हटा देता हूं और यहाँ पे रिप्लेस मार देता हूं। हर जगह होवर का कॉन्सेप्ट लग चुका है। देखिए आप देखिए कितना गुड लुकिंग और क्लीन आपके सामने क्या हो रहा है, डिजाइन आ रहा है। टेक्स्ट तो चेंज कर सकते हैं, आइकन भी चेंज कर सकते हैं। यहां जैसे आइकन और टेक्स्ट चेंज है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आइकन में क्या है, मार्केटिंग का आइकन है, ग्राफिक्स का आइकन है, डेटा एनालिसिस का आइकन है। तो आप आइकन चेंज कर सकते हैं, कोई नहीं। मेरा काम था लॉजिक बताना। अब लॉजिक में एक चीज रह गई है, लॉजिक में एक चीज क्या रह गई है कि आप इसके अंदर एनिमेशन कैसे लगाएंगे, क्योंकि हमारा एनिमेशन भी तो हो रहा था। एनिमेशन के लिए मैं चलता हूं Tailwind के, यहाँ पे चलता हूं एक बार, जिसमें आपको मैं बता पाऊंगा। डॉक्यूमेंटेशन पे यहाँ पे चलते हैं और यहाँ जाके गेट स्टार्टेड पे चलते हैं और यहाँ पे हम लिखते हैं एनिमेशन। देखिए मैंने यहाँ पे सर्च किया एनिमेशन, एनिमेशन पे आप क्लिक करिएगा, कुछ एनिमेशंस बने हुए मिलते हैं। आप देखिए ये हो गया अपना, अगर किसी को राउंडेड करना है तो एनिमेशन स्पिन करके यूज कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे जाके क्या कर देता हूँ, लगा देता हूँ इसके पेरेंट, पेरेंट को क्यों लगाना है, अपने को आइकन को लगाना है, तो आइकन में जाके इस एनिमेशन को यहाँ पे पास कर देता हूँ, ओपन इन ब्राउजर करता हूँ। आप देखिए यहाँ पे रोटेट हो गया। तो आप एक तो ये एनिमेशन लगा सकते हैं, दूसरा एनिमेशन क्या लगा सकते हैं, दूसरा एनिमेशन आप लगा सकते हैं यहाँ पे कि अगर आपको बाउंसिंग करना है, जैसे मैं बाउंसिंग करना चाहता हूँ, ये बाउंस हो गया है, तो आप एनिमेशन बाउंस का यूज करके आप आइकन के अंदर बाउंस भी करा सकते हैं। तो जैसे मैंने इसके अंदर क्या किया, एनिमेशन बाउंस लगाया और यहाँ पे जाके देखा तो ये बाउंस हो रहा है। तो ये दो एनिमेशन में से आप कोई भी एनिमेशन को क्या कर सकते हैं, अपने लॉजिक के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। एक और एनिमेशन है, इसका नाम है, देखिए थोड़ा सा लोडर टाइप का एनिमेशन लगाता है, कहीं पे लोडिंग का यूज करना है, एनिमेशन प्लस करके लिखा हुआ है, इसको आप क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं अपने लॉजिक के हिसाब से। मगर ये एनिमेशन यहाँ पे काम उतना अच्छा परफेक्ट नहीं करेगा, तो आप क्या करिए, यही दो एनिमेशन लगाइए। तो मैं एनिमेशन बाउंस को क्या करता हूँ, यहाँ पे दे देता हूँ। देखिए यहाँ पे एनिमेशन बाउंस, यहाँ भी क्या करता हूँ, एनिमेशन बाउंस दे देता हूँ। जहां जहां ये क्लास है आई टैग, उसके अंदर बाउंस कर देता हूं मैं। यहाँ पे देखिए यहाँ भी एनिमेशन बाउंस कर देता हूँ, यहाँ भी एनिमेशन बाउंस का यूज कर लेता हूँ और यहाँ भी एनिमेशन का यूज कर लेता हूँ बाउंस।
और इस वाले में भी मैं एनिमेशन बाउंसिंग का यूज करता हूँ। राइट क्लिक करके ओपन इन ब्राउजर करते हैं और यहाँ पे चेक करते हैं। देखिए आपके जितने भी आइकन है वो सारे बाउंस हो रहे हैं और आपका होवर पे कॉन्सेप्ट क्या हो रहा है, एकदम क्लीन वर्किंग के साथ में क्या कर रहा है, काम कर रहा है। तो आप इस टाइप के एनिमेशंस को क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं। अवर सर्विसेज का सेक्शन दो मिनट में बन के तैयार है। आप देखिए राइट क्लिक करके आप इंस्पेक्ट करके मोबाइल में जाके चेक करेंगे तो मोबाइल रिस्पॉन्सिव भी है, क्योंकि हमने मोबाइल के अकॉर्डिंग रिस्पॉन्सिव भी कर रखा है। देखिए एक एक आ रहे हैं और थोड़ा सा बड़ा बड़ा करेंगे तो ये दो दो पार्ट में भी अपने को क्या होगा, नजर आएगा। दो दो पार्ट में नजर आने का मतलब है आप थोड़ा सा बड़ा करिए, जैसे मैं ये टैब पे जाता हूँ तो टैब पे दो दो आ जाएगा और डेस्कटॉप पे जाएंगे तो एक एक लाइन में चार चार आ जाएंगे। तो आप अपने लॉजिक के हिसाब से इसको क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। मोबाइल में ये क्या करेंगे, एक एक अपने को दिखाएगा। तो ये बहुत क्लीन और बहुत अच्छा आवर सर्विसेज सेक्शन है। आप इसको अपने लॉजिक्स के अकॉर्डिंग क्या करिए, डिजाइन करिए। बहुत सारी क्लासेस बनी बनाई है, उन्हीं कॉन्सेप्ट को यूज करके अपने को क्या करना है, डिजाइन करना है। तो अभी के पार्ट में मैंने बताया कि आप एनिमेटेड आवर सर्विसेज सेक्शन कैसे बनाते हैं, उसको बनाने के लिए क्या-क्या लॉजिक लगाते हैं, ये सारी चीजों को मैंने आपके सामने क्लियर किया। Thank you so much guys.